आज मेरे साथ सत्रह हजार नौ सौ नब्बे रुपए का scam होने वाला था और मैं बच गई बाल बाल। आपको बताती हूँ कि आप इस scam Se Kaise Bache सकते हो, क्योंकि चल रही है ब्लैक फ्राइडे सेल, जिसमें से मैंने बहुत सारी चीजें ऑर्डर की थी। तो ज़ारा तो बहुत ही अच्छा डिस्काउंट दे रहा है, तो मैंने ज़ारा से कम से कम डेढ़ लाख की शॉपिंग की थी। उन्हीं में से मेरे कुछ पार्सल्स आए थे। सबसे पहला पार्सल देख कर ना मैं हैरान रह गई। सच बताऊं, ये पार्सल था वन सेवन नाइन जीरो का, मतलब सत्रह सौ नब्बे रुपए का, और उस लड़के ने मुझसे ले लिए सत्रह हजार नौ सौ नब्बे रुपए। मैंने पार्सल ले लिया और देखा नहीं, क्योंकि मेरे पास थे बहुत सारे पार्सल्स, तो मैंने सारे पार्सल ले लिए। बट मेरी अच्छी बात यह है कि मैं जब भी कोई पार्सल ओपन करती हूँ तो मैं हमेशा उसकी वीडियो बनाती हूँ, जैसे कि आप देख रहे हो। मैंने सारे पार्सल्स ओपन करे बहुत ही अच्छे से और देखा कि इसमें क्या-क्या आया है। लेकिन जब वो सत्रह हजार नौ सौ नब्बे का पार्सल मैंने खोला ना, जिसमें सिर्फ दो ही चीजें आई थी, तो मैं हैरान रह गई। सच बताऊं तो मैंने उस डिलीवरी बॉय को कॉल किया और बोला कि आपने मुझसे एक्स्ट्रा पैसे ले लिए हैं, लेकिन तीन बार कॉल करने पर उन्होंने मेरा फोन आंसर नहीं किया और फिर अपना फोन ऑफ कर लिया। लेकिन मैंने उनको छोड़ा नहीं, मैं उनको कॉल करती रही, मैसेजेस करती रही, यहाँ तक कि जो हमारे पास लिंक भी आता है ना, उस पर भी मैंने उनको ट्रैक किया, जहाँ से मुझे उनका पता मिला और मैं उन तक पहुंच गई। तो गाइज, मैं आपसे यही विनती करूंगी, जब भी आप कुछ भी ऑर्डर कर रहे हो या फिर रिसीव कर रहे हो, अच्छे से अपने पार्सल्स में प्राइस टैग देख लेना, अदरवाइज आपके साथ भी हो सकता है इतना बड़ा scam. मेरे पैसे अभी वापस नहीं आए हैं क्योंकि उनका पेटीएम में कुछ प्रॉब्लम चल रही है। मे बी कल सुबह तक मिल जाएंगे, लेकिन सत्रह हजार एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है। सत्रह सौ नब्बे की जगह सत्रह हजार नौ सौ नब्बे रुपए उन भैया ने ले लिए मुझसे, और वो भैया अब पता नहीं कहाँ चले गए हैं। लेकिन उनके कोरियर डिपार्टमेंट ने मुझे ये वादा किया है कि आपके पैसे आपको वापस मिल जाएंगे। खैर, रही बात उस scam की, तो मैंने आपको सतर्क कर दिया है। बात करें तो मेरे ज़ारा ऑर्डर्स की, तो यहाँ पर मैंने काफ़ी सारी चीज़ें ऑर्डर की हैं, जैसे कि ये वुलन स्वेटर, ट्रैक पैंट्स और भी काफ़ी कुछ। लखन के लिए भी मैंने ऑर्डर किया है, कहीं आप समझो सिर्फ अपने लिए शॉपिंग करी है। लखन के लिए मैंने हुडीज ऑर्डर करी हैं, स्वेटर्स ऑर्डर करी हैं, लेकिन अपने लिए कुछ ज़्यादा करी है, क्योंकि होता है ना लड़कों की पसंद ही कुछ और होती है। उसके बाद एक एक करके मैंने सारे अपने ऑर्डर्स निकाले और अच्छे से देखे। मुझे लगा फिर तो मेरे साथ कोई scam नहीं हो गया, क्योंकि मैं सच बता रही हूँ, मैं पार्सल ज़रूर ओपन करती हूँ लेने के बाद, लेकिन जब बात आती है पेमेंट की तो मैं बिन देखे पे कर देती हूँ। तो आपसे यही विनती है कि आगे से जब भी आप ऑर्डर रिसीव करें, हमेशा उस पर प्राइस देखें, उसी के बाद उनको पे करें। Scam से मैं तो बच गई, लेकिन आपको भी सतर्क करते जा रही हूँ। Scam मेरे साथ पहले भी बहुत हो चुके हैं, लेकिन ये तो अलग ही लेवल का था। इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि कभी भी आप कोई भी सामान ऑर्डर करते हैं या रिसीव करते हैं तो अच्छे से उस पर नजर डाल के देख लेना। यहाँ पर मेरे खूब सारे प्यारे प्यारे टॉप्स आ गए थे, लेकिन मैं सबका प्राइस भी चेक करी थी कि बाहर भी उतना ही है ना जितना दिखाया जा रहा है। कहीं उन भैया ने दोबारा से तो मुझसे ज्यादा पैसे नहीं ठग लिए। सावधान रहे, सतर्क रहे, ये लाइन तो हमने बहुत बार सुनी है, लेकिन आज मैं आप सभी को ये बोलना चाहूंगी। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी और आपको हेल्प करेगी आगे किसी भी scam से बचने के लिए। और हाँ, ये scam दूसरों के साथ जरूर शेयर करना ताकि उन लोगों के साथ ऐसा कभी ना हो। अगर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना। Bye bye.